1960 के दशक में बाहरी ग्रहों के अध्ययन के लिए ग्रैंड टूर के प्रस्ताव ने nasa को 1970 के दशक की शुरुआत में एक मिशन पर काम शुरू करने के लिए प्रेरित किया। पायनियर 10 अंतरिक्ष यान द्वारा एकत्रित जानकारी ने इंजीनियरों को बृहस्पति के चारों ओर तीव्र विकिरण से बेहतर ढंग से निपटने के लिए वॉयेजर को डिज़ाइन करने में मदद की। फिर भी, लॉन्च से कुछ समय पहले, विकिरण परिरक्षण में सुधार करने के लिए रसोई ग्रेड एल्यूमीनियम पन्नी की पट्टियों को कुछ केबलों पर लगाया गया था। शुरुआत में, वॉयेजर 1 को मेरिनर कार्यक्रम के मेरिनर 11 के रूप में योजनाबद्ध किया गया था। बजट में कटौती के कारण मिशन को बृहस्पति और शनि के पास से उड़ान भरने तक सीमित कर दिया गया और इसका नाम बदलकर मेरिनर बृहस्पतिशनि जाँच कर दिया गया। जब जाँच के डिज़ाइन मेरिनर मिशन से काफ़ी अलग होने लगे तो नाम बदलकर वॉयेजर कर दिया गया। वॉयेजर 1 को जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी जेपीएल ने बनाया था। इसमें 16 हाइड्रोजन थ्रस्टर्स, तीन अक्ष स्थिरीकरण जायरोस्कोप और संदर्भ उपकरण हैं, जो जाँच के रेडियो एंटीना को पृथ्वी की ओर इंगित करते हैं। सामूहिक रूप से, ये उपकरण एटीट्यूड और आर्टिक्यूलेशन कंट्रोल सबसिस्टम एएससीएस का हिस्सा हैं। साथ ही अधिकांश उपकरणों की अतिरिक्त इकाइयाँ और आठ बैकअप थ्रस्टर्स भी हैं। अंतरिक्ष यान में ग्रहों जैसे खगोलीय पिंडों का अध्ययन करने के लिए 11 वैज्ञानिक उपकरण भी शामिल थे, क्योंकि यह अंतरिक्ष में यात्रा करता है। वॉयेजर 1 की रेडियो संचार प्रणाली को सौर मंडल की सीमाओं तक और उससे आगे उपयोग करने के लिए डिज़ाइन किया गया था। इसमें पृथ्वी पर तीन डीप स्पेस नेटवर्क स्टेशनों के माध्यम से रेडियो तरंगों को भेजने और प्राप्त करने के लिए तीन डॉट सात मीटर 12 फीट व्यास का उच्च लाभ कैसग्रेन एंटीना है। अंतरिक्ष यान आमतौर पर 2.3 गीगाहर्ट्ज़ या 8.4 गीगाहर्ट्ज़ की आवृत्ति का उपयोग करके डीप स्पेस नेटवर्क चैनल 18 पर पृथ्वी पर डेटा प्रसारित करता है, जबकि पृथ्वी से वॉयेजर तक संकेत 2.1 गीगाहर्ट्ज़ पर प्रसारित होते हैं। जब वॉयेजर एक पृथ्वी से संवाद करने में असमर्थ होता है तो इसका डिजिटल टेप रिकॉर्डर डीटीआर बाद में प्रसारण के लिए लगभग सड़सठ मेगाबाइट डेटा रिकॉर्ड कर सकता है। 2023 तक वॉयेजर 1 से संकेतों को पृथ्वी तक पहुँचने में 22 घंटे से अधिक समय लगता है। वॉयेजर 1 में एक बूम पर तीन radio isotope thermoelectric generator RTG लगे हैं। प्रत्येक एमएचडब्ल्यूआरटीजी में 24 दबाए गए प्लूटोनियम 238 ऑक्साइड गोले होते हैं। आरटीजी ने लॉन्च के समय लगभग 470 डब्ल्यू बिजली उत्पन्न की, शेष को अपशिष्ट ऊष्मा के रूप में नष्ट कर दिया गया। ईंधन के सत्तासी दशमलव सात साल के आधे जीवन और थर्मोकपल के क्षरण के कारण आरटीजी का बिजली उत्पादन समय के साथ कम होता जाता है, लेकिन वे कम से कम 2025 तक इसके कुछ संचालन का समर्थन करना जारी रखेंगे।
वॉयेजर के अन्य उपकरणों के विपरीत, दृश्य प्रकाश के लिए कैमरों का संचालन स्वायत्त नहीं है, बल्कि डिजिटल कंप्यूटरों में से एक, फ्लाइट डेटा सबसिस्टम एफडीएस में निहित इमेजिंग पैरामीटर तालिका द्वारा नियंत्रित किया जाता है। 1990 के दशक से अधिकांश अंतरिक्ष जांच पूरी तरह से स्वायत्त कैमरों से सुसज्जित हैं। कंप्यूटर कमांड सबसिस्टम सीसीएस कैमरों को नियंत्रित करता है। सीसीएस में निश्चित कंप्यूटर प्रोग्राम होते हैं, जैसे कमांड डिकोडिंग, फॉल्ट डिटेक्शन और fault correction routine, antenna pointing routine और स्पेसक्राफ्ट सीक्वेंसिंग रूटीन। यह कंप्यूटर 1970 के दशक के वाइकिंग ऑर्बिटर में इस्तेमाल किए गए कंप्यूटर का बेहतर संस्करण है। एटीट्यूड और आर्टिक्यूलेशन कंट्रोल सबसिस्टम एएससीएस अंतरिक्ष यान के अभिविन्यास, इसके एटीट्यूड को नियंत्रित करता है। यह हाइगेन एंटीना को पृथ्वी की ओर इंगित करता है, एटीट्यूड में होने वाले बदलावों को नियंत्रित करता है और स्कैन प्लेटफॉर्म को इंगित करता है। दोनों वॉयेजर पर कस्टम निर्मित एएससीएस सिस्टम एक जैसे हैं। वॉयेजर एक जांच को 5 सितंबर 1977 को Cape Canaveral air force station के लॉन्च कॉम्प्लेक्स 41 से टाइटन आईआईआई लॉन्च वाहन पर लॉन्च किया गया था। वॉयेजर दो जांच को दो सप्ताह पहले 20 अगस्त 1977 को लॉन्च किया गया था। बाद में लॉन्च होने के बावजूद वॉयेजर एक एक छोटे प्रक्षेप पथ का अनुसरण करते हुए बृहस्पति और शनि दोनों पर जल्दी पहुंच गया। वॉयेजर एक का प्रक्षेपण लगभग विफल हो गया था क्योंकि टाइटन का एल आर इक्यानवे दूसरा चरण समय से पहले बंद हो गया था, जिससे 1200 पाउंड 540 किलोग्राम प्रणोदक जल नहीं पाया था। कमी को पहचानते हुए सेंटूर चरण के ऑन बोर्ड कंप्यूटरों ने क्षतिपूर्ति के लिए नियोजित समय से कहीं अधिक लंबे समय तक जलने का आदेश दिया। सेंटूर ने अपना स्वयं का जलना बढ़ाया और वॉयेजर एक को वह अतिरिक्त वेग देने में सक्षम हो गया जिसकी उसे आवश्यकता थी। कट ऑफ पर सेंटूर प्रणोदक थकावट से केवल तीन दशमलव चार सेकंड दूर था। यदि यही विफलता कुछ सप्ताह पहले वॉयेजर दो के प्रक्षेपण के दौरान हुई होती, तो जांच सही प्रक्षेप पथ पर पहुंचने से पहले ही सेंटूर का प्रणोदक समाप्त हो गया होता। वॉयेजर एक की आरंभिक कक्षा की अपसौर दूरी आठ दशमलव नौ आओ आठ सौ तीस मिलियन मील थी, जो शनि की कक्षा की नौ दशमलव पाँच आओ आठ सौ अस्सी मिलियन मील से थोड़ी ही कम थी। वॉयेजर दो की आरंभिक कक्षा की अपसौर दूरी छह दशमलव दो आओ पाँच सौ अस्सी मिलियन मील थी, जो शनि की कक्षा से काफ़ी कम थी।